और बड़ी खबर आ रही है, महाराष्ट्र में सबसे बड़ी पार्टी बनी congress. लोकसभा सीटों के लिहाज से 13 सीटें हासिल की है congress ने और बीजेपी को 9 सीटों पर ही जीत मिल पाई है।
बता दें आपको कि शिवसेना उद्धव गुट को 9 सीट पर जीत मिली है। एनसीपी शरद पवार को 7 सीटों पर जीत मिली है। आपको बता दें कि एनसीपी अजित पवार और शिवसेना एकनाथ शिंदे गुट को कामयाबी ज्यादा हासिल नहीं हुई है, तो वहीं बीजेपी को भी नुकसान का सामना करना पड़ा। congress यहां पर सबसे बड़ी पार्टी बनती हुई नजर आई। 13 सीटों पर महाराष्ट्र में congress ने जीत दर्ज की है।
तो इस वक्त की बड़ी खबर congress के लिए महाराष्ट्र से अच्छी खबर आई है। 13 सीटों पर जीत मिली है लोकसभा में और पार्टी का एक बार फिर से यहां पर कायापलट हुआ है, उनका उद्धार होता हुआ दिख रहा है। और अब आपको दिखाते हैं खेल से जुड़ी हुई 5 बड़ी खबरें।
आज भारतीय टीम अपने T20 विश्व कप अभियान की शुरुआत कर देगी। न्यूयॉर्क के नासाउ काउंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में भारत का सामना आयरलैंड के साथ होगा। ये मैच भारतीय समय के अनुसार शाम 8 बजे से खेला जाएगा। दोनों टीम्स के बीच ये कुल 9वां मुकाबला होगा। अब तक हुए 8 मुकाबलों में भारत ने 7 मुकाबले जीते हैं, जबकि एक मैच रद्द रहा है।
नीदरलैंड ने T20 world cup में जीत से शुरुआत की है। टीम ने नेपाल को 6 विकेट से हरा दिया। डलास के ग्रैंड प्रेरी स्टेडियम में नीदरलैंड ने टॉस जीतकर गेंदबाजी चुनी और नेपाल की टीम 19.9 ओवर में 106 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। 107 रन के टारगेट को नीदरलैंड ने 4 विकेट खोकर ही हासिल कर लिया। मैक्स ओडॉड ने 48 बॉल पर नाबाद 54 रन की पारी खेली। उन्होंने 4 चौके और 1 छक्का लगाया। Tim Pringle player of the match रहे।
वर्ल्ड कप में इंग्लैंड स्कॉटलैंड के बीच T20 match का नतीजा नहीं निकल पाया है। बारिश के चलते मैच को रद्द कर दिया गया। बारबाडोस के मैदान में स्कॉटलैंड ने टॉस जीता और बल्लेबाजी चुनी। बारिश के चलते ये मैच 10-10 ओवर का हो गया। स्कॉटलैंड ने 10 ओवर में बिना विकेट खोए 90 रन बना लिए। डकवर्थ लुईस मेथड लागू होने के चलते इंग्लैंड को 109 रन का टारगेट मिला, लेकिन बारिश आ गई और इंग्लैंड की टीम एक भी गेंद नहीं खेल पाई।
अफगानिस्तान ने T20 world cup में दूसरी सबसे बड़ी जीत दर्ज की। अफगानिस्तान ने युगांडा को 125 रन से हरा दिया। युगांडा ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग का फैसला लिया। अफगानिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर में 5 विकेट खोकर 183 रन बनाए और 184 रन का टारगेट दिया। जवाब में युगांडा 16 ओवर में 58 रन पर ऑल आउट हो गई। ये T20 world cup इतिहास का चौथा सबसे छोटा स्कोर है।
दुनिया के नंबर 1 टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच चोट के कारण चल रहे फ्रेंच ओपन 2024 से हट गए हैं। जोकोविच को दाहिने घुटने में चोट लगी थी। फ्रेंच ओपन ने पुष्टि की कि इसी वजह से उन्होंने टूर्नामेंट बीच में छोड़ दिया। वो 2023 में फ्रेंच ओपन चैंपियन रहे थे और अब उनके इस टूर्नामेंट से नाम वापस लेने से कोई नया विजेता मिलेगा।
Zee News.